A B P S news.
नमस्कार, A B P S news में आपका स्वागत है। मैं हूं अजय प्रताप सिंह। आज हम बात करेंगे युवा पीढ़ी की कि आखिर युवा पीढ़ी किस तरफ जा रही है और किस तरफ उन्हें रहना चाहिए था। हमारे साथ हैं जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय युवा केंद्र के अध्यक्ष और वरिष्ठ कांग्रेसी नेता माननीय विनोद गुप्ता जी, जिनसे हम बातचीत करेंगे। गुप्ता जी, आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
आप
आज जो युवा पीढ़ी है वो नशे की तरफ जा रही है और तमाम व्यसन व्यसन जो है वो युवा पीढ़ी में आ रहे हैं। आप इसकी क्या वजह मानते हैं?
इसकी बहुत साफ वजह यह है कि हमारे भारत सरकार ने कोई ऐसी युवा नीति नहीं बनाई जिससे इनको अच्छा मार्गदर्शन मिल सके। दूसरी बात यह कि आदमी जब बुराइयों की तरफ भागता है उसका सिर्फ एक कारण ये होता है कि जो युवाओं की सोच है वो उस सोच को पूरा नहीं कर पाता। उदाहरण के तौर पर आज लाखों की संख्या में ग्रेजुएट्स निकल रहे हैं, लेकिन मारे मारे फिर रहे हैं, उनको कोई नौकरी नहीं मिल रही।
जी।
व्यापार के लिए बैंक उनको लोन नहीं देता। बैंक ये सोचता ये चुकाई के चुकाएंगे कैसे, हम इनको लोन कैसे दें।
हम्म।
तो अपने लक्ष्य से वो भटक गए, और जब भटकाव होता है तो ये एक शाश्वत नियम है कि आदमी अच्छाइयों की जगह बुराइयों की तरफ जाते जाता है।
जैसे आपने बात की रोजगार की, तो तमाम वादे सरकारें कर देती हैं, पढ़ाई में भी बच्चे काफ़ी अव्वल रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी रोजगार सरकार मुहैया नहीं करा रही। और देखने में ये भी आता है कि तमाम सरकारी विभागों में जगह खाली पड़ी है।
अब ये राजनीति है, एक तरफ ये लाखों और करोड़ों अरबों रुपया बेकार में फेंक देते हैं योजनाएं बना के। अगर ये युवकों कोई, अब जैसे मैं एक बहुत बार मैं कह चुका हूँ इस बात को, उस समय की बात है, पुरानी बात है ये, कि मैंने कहा था ग्रामीण शिक्षा और शहरी शिक्षा में अंतर होना चाहिए।
हम्म।
उस समय ग्रामीण लोग जो थे वो भागते थे शहर की तरफ। तो मैंने ये कहा था कि इनकी शिक्षा अगर अलग होगी, खेत खलिहान में ये लोग शिक्षा ग्रहण करेंगे तो इनका शहर की तरफ पलायन नहीं होगा, नंबर एक।
हम्म। हम्म।
दूसरा, जो ये पढ़े लिखे लोग हैं और जब इनको शहर में आके कुछ नहीं मिलता तो ये गलत रास्ते पर चले आते हैं, तो ये इससे भी रोक रोक लगेगी।
जी जी
एक मैंने कहा कि मैं I T I का भी अध्यक्ष रहा हूँ मुरादाबाद का, आज से कोई पचपन साठ साल पहले।
जी।
तो उस अध्यक्ष होने के नाते मैंने ये कहा था ये I T I जो गवर्नमेंट खोल रही है इसको ये बंद कर दे और स्कूलों में इस शिक्षा को कंपलसरी कर दे, जैसे साबुन बनाना है, तेल बनाना है, जूते की पॉलिश करना है, सिलाई कढ़ाई है, कंप्यूटर है, इन चीज़ों को यदि आप कंपलसरी कर देंगे तो कम से कम आदमी रोजगार तो से तो लगेगा, उसमें अहम भावना भी ख़त्म होगी।
जी। हम्म।
कि जैसे स्टूडेंट लाइफ में अहम भावना होती है कि बाप ने कह दिया सब्जी ले आओ, मैं क्यों लेके आऊँ साहब सब्जी, है ना।
जी जी जी।
तो ये इगोइज्म जो है ये बच्चों को ख़राब कर रहा है और इससे ये संभल जाएंगे यदि गवर्नमेंट अपनी नीतियों को ठीक कर दे।
आप भी समय समय पे युवाओं के लिए तमाम कार्यक्रम आयोजित करते हैं, तो इस समय मौजूदा समय की हम अगर बात करें तो कितने ऐसे युवा होते हैं जो आपके उन कार्यक्रमों में आने के लिए, या ऐसे मान लें कि पहले संख्या ज़्यादा होती थी या अब संख्या ज़्यादा होती है ऐसे कार्यक्रमों में जहां युवाओं को कुछ शिक्षा देने की बात हो?
हमने तो युवाओं के लिए यहाँ पर जूडो का प्रशिक्षण, ताइक्वांडो का और खेलों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया, क्योंकि हमारी अपनी मान्यता यह है कि खेलों के द्वारा आदमी में अनुशासन आता है और यदि अनुशासन आ गया, अनुशासन प्रिय हो गया, तो बहुत सी समस्याएं अपने आप ही दूर हो जाएंगी।
जी। हम्म। जी।
तो हमने मैं मैं तो इस समझता हूँ कम से कम दस हज़ार लोगों को हमने यहाँ पर युवाओं को, जिसमें लड़के भी लड़कियाँ दोनों ही शामिल हैं, उनको खेलों के द्वारा, खेलों के माध्यम के द्वारा बहुत आगे बढ़ाने का प्रयत्न किया।
जी। मौजूदा युवा पीढ़ी को अपनी तरफ से आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं तो यही कहूँगा कि लक्ष्य अपना रखो और लक्ष्य प्राप्ति के लिए अच्छे साधनों का प्रयोग करो। गलत तरीके से जाओगे तो अपने परिवार का, अपना, अपने देश का, अपने प्रदेश का नाम तुम डुबो दोगे। पढ़ो स्वामी विवेकानंद की बुक्स को पढ़ो, डॉक्टर अब्दुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर कलाम साहब का वो पढ़ो, उनकी हिस्ट्री पढ़ो, जो बड़े बड़े हमारे आदर्श महापुरुष हैं उनको पढ़ो, तो उससे एक मार्गदर्शन आपको मिलेगा और आप गलत रास्ते, अच्छा कोई भी युवक, मैं नहीं समझता कि कोई गलत रास्ते पर जाना चाहता है। लाखों की तादाद में हैं युवक, मुरादाबाद जिले की बात कर लूँ मैं तो कितने युवा हैं जो भटक गए। ऐसा नहीं है कि सारे के सारे युवा भटक गए, युवा बहुत अच्छी शक्ति है, क्यों उन युवाओं के ही बल पर देश आज़ाद हुआ।
कुछ
बड़ी बड़ी क्रांतियां जो हुई हैं, चाहे वो फ्रांस की क्रांति हो, रूस की क्रांति हो, सब युवाओं ने की है। भारतवर्ष को आज़ाद भी युवाओं ने किया है। अगर युवा पथभ्रष्ट होगा तो वो देश तो चल ही नहीं सकता। तो मैं ये समझता हूँ कि युवा अपनी जगह ठीक हैं, कुछ लोग हैं जो रास्ते से भटक गए हैं और मैं तो ईश्वर से यही प्रार्थना करूँगा कि वो रास्ते पर आ जाएं और अपनी सोच को बदलें और समाज के लिए और देश के लिए अपने आप को न्यौछावर करें।
तो ये थे विनोद गुप्ता जी, जिन्होंने युवा पीढ़ी को अपनी तरफ से संदेश भी दिया है कि वो रास्ते से ना भटकें और आने वाले समय में अपने देश और प्रदेश की तरक्की के लिए काम करें। अजय प्रताप सिंह, A B P S news, मुरादाबाद।